डिस्कस करेंगे perception के बारे में। तो perception perception can be defined as whatever is experienced by a person through various sense such as vision, auditory, taste, olfactory और टेक्टाइल। यानी perception ऐसा एक्सपीरियंस है जो हम अपने सेंस ऑर्गन से प्राप्त करते हैं। जैसे हम क्या देखते हैं, क्या हमारे सेंस ऑर्गन काम करते हैं, जैसे विजन देखना, ऑडिटरी सुनना, टेस्ट टेस्ट लेना, ऑल्फैक्टरी स्मेल और टेक्टाइल यानी हम क्या टच करते हैं। तो इन सेंस ऑफ ऑर्गन में आई गड़बड़ी को ही हम डिसऑर्डर ऑफ perception कहते हैं। बेसिकली बेसिकली ये टू टाइप्स के होते हैं, पहला इल्यूजन और दूसरा हेल्यूसिनेशन। तो इल्यूजन में क्या होता है, इल्यूजन में किसी भी क्लियर स्टिमुलस को गलत आइडेंटिफाई किया जाता है। इल्यूजन में स्टिमुलस हमेशा प्रेजेंट रहता है। इल्यूजन में क्या होता है, कोई भी यहाँ पे ऑब्जेक्ट रहता है, कोई भी यहाँ पे चीज पड़ी हुई है, तो हम जैसे यहाँ पे कोई ऐसी रस्सी है तो हम रस्सी को सांप समझ लेते हैं। तो यहाँ पे कोई भी ऑब्जेक्ट प्रेजेंट है, स्टिमुलस प्रेजेंट है, लेकिन हम उसे गलत आइडेंटिफाई कर रहे हैं। हम यहाँ रस्सी पड़ी है लेकिन हमें वह सांप लग रही है। एग्जाम्पल में ये दिया है कि रस्सी को सांप समझना, यहाँ पे ऑब्जेक्ट प्रेजेंट है हम लेकिन उसको गलत आइडेंटिफाई कर रहे हैं। अब दूसरा है हेलुसिनेशन। हेलुसिनेशन में स्टिमुलस नहीं होते, स्टिमुलस नहीं होता, यानी कोई भी ऑब्जेक्ट प्रेजेंट नहीं होता, होते हुए भी पर्सन को किसी स्टिमुलस का आभास होता है। जैसे यहाँ पे कोई कुछ प्रेजेंट है, यहाँ पे ऑब्जेक्ट था, यहाँ पे रस्सी प्रेजेंट थी, लेकिन हम उसे गलत पहचान रहे थे, हम रस्सी को सांप समझ रहे थे, लेकिन यहाँ पे ऑब्जेक्ट ही नहीं है, यहाँ पे रस, कुछ रस्सी या कुछ सांप है ही नहीं, तभी भी हमें ऐसा लगता है कि यहाँ पे सांप है जैसे। तो इसमें कितने ये मेनली पांच टाइप के होते हैं हेलुसिनेशन। टाइप ऑफ हेलुसिनेशन में ये पांच टाइप के होते हैं। पहला ऑडिटरी, दूसरा विजुअल, तीसरा ऑल्फैक्टरी, चौथा गैस गैस्ट्रोटरी और छठा टेक्टाइल हेलुसिनेशन। तो पहला है टाइप ऑफ हेलुसिनेशन में ऑडिटरी हेलुसिनेशन। तो इसमें हेलुसिनेशन ऑफ हियरिंग, इसमें पर्सन को यहाँ पे जैसे हम हमने बताया है कि यहाँ पे कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं है, लेकिन तब भी पर्सन को ऐसा लगता है कि वहां कुछ चीज पड़ी हुई है, तो हम गलत उसको पता कर लेते हैं कि वहां कुछ और है, तो हमें लगता है कुछ और है, लेकिन ऑब्जेक्ट प्रेजेंट ही नहीं है। तो ऐसी ऑडिटरी हेलुसिनेशन में हेलुसिनेशन ऑफ हियरिंग, यानी यहाँ पे हमें आवाज प्रेजेंट ही नहीं है, लेकिन हमें ऐसा लगता है कि जैसे वहां पे कुछ आवाज सुनाई दे रही है, वहां पे कुछ आवाज हो। जैसे हम कई फिल्मों में देखते हैं कि वो जैसे कोई भी नाग नागिन की मूवी है तो वहां पे उसको पुराने जन्म की <laughs> बातें याद आ जाती हैं, तो उसको वो, वो आवाज दे के बुलाता है, गाने गाता है, तो ये कोई आवाज सिर्फ उसको ही सुनाई दे रही है, लेकिन हम लोगों को सुनाई नहीं देती है। तो ऐसे ही जैसे कई बार कोई मेंटल पर्सन हमने सड़कों पर, रोड पर देखा होगा कि वो अपने आप में ही बातें करता रहता है, अपने आप में ही बड़बड़ाता रहता है, तो उसको वही वहां पे उसको ऑडिटरी हेलुसिनेशन होता है, वो अपने मन में ही कुछ ना कुछ बातें करता रहता है, यानी उसको कोई ना कोई आवाज सुनाई देती है। जैसे हमसे कोई बात कर रहा है तो हम उसको ये बताते हैं कि वो पागल है, पागल है, लेकिन उसको कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ आवाज सुनाई देती हो, दे रही होती है, कोई ना कोई उससे बात करता है, तो वहाँ यही वाला उसको मेंटल लोगों को ऑडिटरी हेलुसिनेशन होता है। और दूसरा है विजुअल हेलुसिनेशन, यानी हेलुसिनेशन ऑफ साइट, यानी उसको कोई बहुत बार पेशेंट को या पर्सन को चीजें भ्रमित करने वाली चीजें दिखाई देती हैं। जैसे कई बार हम भूत वूत तो होते नहीं है ना किसी ने देखे हैं, लेकिन पर्सन को ऐसा लगता है कि वहाँ कोई है, वहाँ कोई किसी का साया है, कोई खड़ा हुआ है, यहाँ पे जैसे भूत है, मैंने भूत देख लिया, लेकिन भूत वूत तो होते ही नहीं है, लेकिन पर्सन को वैसे ही शो होता है कि उसको भ्रमित चीजें दिखाई देती हैं, तो बस वही है विजुअल हेलुसिनेशन। और तीसरा है olfactory hallucination and hallucination of smell, उसे गंदी गंदी स्मेल आती हैं। जैसे वो एक मूवी भी थी इमरान खान की, उसमें वो कहते तुम, तुम सड़ गई हो, तुम में से बदबू आ रही है, तो बस वही ऑल फैक्ट्री हेलुसिनेशन रहता है। ऐसा कुछ था नहीं, लेकिन तब भी उ-, उसके माइंड में ऐसा, उम, घर कर लेती है वो चीज कि उसको ऐसा लगता है कि हाँ मैं सड़ गई हूँ, मुझसे स्मेल आ रही है, मुझसे बदबू आ रही है, तो बस वही है। और इसका चौथा है gustatory hallucination and hallucination of taste. इसमें उसको कोई भी टेस्ट समझ में नहीं आता, ना उसे कोई भी टेस्ट अच्छा लगता है, वो कुछ भी खाता है उसको टेस्ट पता ही नहीं चलता है कि कुछ खा भी रहा है कि नहीं खा रहा है, क्या टेस्ट आ रहा है, नमक है शक्कर का, कुछ भी उसको पता नहीं चलता है। तो ये उसमें गैस्ट्रेटरी हेलुसिनेशन। अब यहाँ पे है टेक्टाइल हेलुसिनेशन यानी हेलुसिनेशन ऑफ टच। जैसे यहाँ पे कोई उसको ऐसा लग रहा है जैसे किसी ने टच, यानी उसकी बॉडी पे कोई चीज ऐसे ऐसे रेंग रही हो, जैसे कोई लाइन कर रही हो उसके शरीर के अंदर या शरीर के बाहर, ऐसे ऐसे कोई चीज रेंग रही हो, कोई चीज चल रही हो, जैसे किसी ने उसको छुआ हो, तो ऐसा उसमें कोई लेकिन ऑब्जेक्टिव प्रेजेंट नहीं है, कुछ भी नहीं होता, लेकिन उसको बस फील होता रहता है जैसे हमारे ऊपर कोई चीज चल रही हो, रेंग रही हो। तो ये था मेरा आज का वीडियो। आशा करती हूँ कि मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching.